हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो गाइस स्वागत है आपका आज की इस न्यू वीडियो में। तो आज हम डिस्कस करेंगे जो हिमाचल में वन मित्र की वैकेंसी निकली थी उस पर भर्तियाँ स्टार्ट हो गई हैं। तो गाइस उसकी नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। मतलब उस नोटिफिकेशन में रहेगा कि जो आपकी कितने कितने नंबर लगे, मतलब इसमें टेस्ट तो कोई होगा नहीं, आप सभी को पता होगा। तो इसमें सिर्फ डॉक्यूमेंट्स के नंबर लगेंगे। तो डॉक्यूमेंट्स से कितने नंबर होंगे, S C S T O B C के कितने नंबर लगेंगे, बी पी एल में जिनका नाम है उनके कितने नंबर लगे, ट्वेल्थ में कितनी परसेंटेज चाहिए ताकि आपका नाम लिस्ट में आ सके। तो गाइस सब कुछ हम वीडियो में डिस्कस करेंगे, सभी ने वीडियो को ध्यान से देखना है ताकि वीडियो में जो भी इंफॉर्मेशन बताई जाएगी वो आपके तक पहुंच सके। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं नोटिफिकेशन को, देखते हैं उसमें क्या है। तो सभी इसमें देख सकते हैं, इसमें बताया गया है वन मित्र योजना के तहत तीस मिनट में पाँच किलोमीटर दौड़ पूरी करने वाले पुरुष को दस मिनट में डेढ़ किलोमीटर दौड़ पूरी करने वाली महिलाओं भी ही पात्र होंगी। मतलब जो पहली कंडीशन रहेगी, आपको तीस मिनट में जो लड़के हैं उनको पाँच किलोमीटर दौड़ लगानी पड़ेगी और जो लड़कियां इसमें फिल करेंगी फॉर्म उनको उनको नीचे बताया गया है दस मिनट में डेढ़ किलोमीटर दौड़ पूरी करनी पड़ेगी। उसके बाद नीचे इसमें बताया गया है बाकी कंडीशंस क्या क्या रहेंगी इसमें, वो देखते हैं। शारीरिक दक्षता जांचने के लिए दौड़ होगी। वन मित्र बनने के लिए पात्र क्वालिफाइंग रखी गई है। ये स्पर्धा नहीं होगी। दो हज़ार आठ पदों के लिए हो रही भर्ती के लिए संबंधित क्षेत्र के एस डी एम की अध्यक्षता वाली कमेटी साक्षात्कार लेंगी। जो एस डी एम की कमेटी बनाई गई है वो ही इसकी मतलब इंटरव्यू वगैरह लेंगी। कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी। तीस दिसंबर तक इन पदों के लिए आवेदन कर सकेंगे, मतलब तीस दिसंबर इसकी लास्ट डेट रहेगी। उसके बाद नेक्स्ट बताया गया गाइस इसमें भर्ती के लिए सौ अंक होंगे। इसमें बारहवीं कक्षा में प्राप्त अंक के आधार पर पचहत्तर में से अंक मिलेंगे। तो गाइस इसमें आप ये लाइन अच्छे से देख सकते हैं, बारहवीं कक्षा के प्राप्त अंक के आधार पर सेवेंटी फाइव में से अंक मिलेंगे। बारहवीं में पचास फीसदी अंक हैं तो पचास गुना, अगर जीरो पॉइंट पचहत्तर है तो सैंतीस अंक मिलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट इसमें बताया गया है ई डब्ल्यू एस या बी पी एल के लिए दो अंक, S C S T O B C के लिए दो अंक, N C C N S Bharat scout and guides के लिए दो अंक, पाँच अंक, राष्ट्रीय स्पर्धा में विजेता को और विधवा एकल महिला को तीन अंक, सिंगल गर्ल चाइल्ड को तीन नंबर, साक्षात के दस अंक मिलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट इसमें बताया गया है आवेदनकर्ता का बारहवीं पास होना अनिवार्य है और उसकी उम्र होनी चाहिए अठारह से पच्चीस साल के बीच होनी चाहिए। पुरुष आवेदक की लंबाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और महिला की डेढ़ सौ सेंटीमीटर होनी चाहिए।
पत्र प्रार्थना पत्र के साथ उम्र शिक्षा हिमाचल मूल निवासी प्रमाण पत्र लगे लगेंगे लगाने होंगे। आवेदन पत्र पर एक फ़ोटो भी लगानी होगी। तो क्या नीचे ने बताया गया वैकेंसी कितनी कितनी रहेगी। हिमाचल वन वृत्त में एक सौ चौबीस, चंबा में एक सौ अठानवे, धर्मशाला में दो सौ नौ, हमीरपुर में एक सौ चौरानवे, कुल्लू में एक सौ चालीस, मंडी में तीन सौ नौ, नाहन में दो सौ सोलह, रामपुर में एक सौ चौंसठ, शिमला में दो सौ चालीस, सोलन में एक सौ आठ वन मित्र भर्ती होंगे। वन्य प्राणी विंग धर्मशाला में तीस, शिमला में सतहत्तर और शामशी कुल्लू में बवंजा वन रक्षक रखे जाएंगे। तो गाइस इसमें सारी डिटेल बताई गई थी। मतलब आप अपने अपने हिसाब से, मतलब सीधा सिंपल बात यह है, जिनकी प्लस टू में ज़्यादा परसेंटेज होगी documentation में जिनके पास बी पी एल वगैरह जिनका नाम होगा, चाहे जिन्होंने एन सी सी वगैरह की होगी, तो उनके तो पक्के चांस है वो इसमें भर्ती ही होंगे। जिनकी परसेंटेज कम है, हाँ अगर उनका बी पी एल वगैरह या एन एस वगैरह जहाँ उन्होंने स्टेट लेवल में कुछ किया है तो वो भी कंपटीशन उनको दे सकते हैं। तो गाइस बीच में एक और नोटिफिकेशन बताई गई है, दोनों के बराबर अंक तो बड़ी उम्र वाले को प्राथमिकता। अगर दोनों बच्चों के मतलब लगा लो पोस्ट सेम है, दोनों के अंक बराबर होते हैं तो जो जिसकी उम्र ज़्यादा रहेगी उसको प्राथमिकता दी जाएगी। इनमें क्या दो लोगों के नीचे देखा देख पढ़ सकते हैं आप, दो लोगों के बराबर अंक आए तो बड़ी उम्र वालों को प्राथमिकता मिलेगी। वन मित्र में तैनाती नज़दीक वन बोर्ड में होगी और ट्रांसफ़र नहीं होगा। रोज़ाना न्यूनतम छः घंटे काम करना होगा और दस हज़ार रुपये मानदेय मिलेगा। एक महीने काम करने के बाद एक छुट्टी मिलेगी और साल में बारह छुट्टियां मिलेंगी। सभी सरकारी अवकाश रविवार की छुट्टी मिलेगी। वन मित्र कभी नियमित नहीं होंगे, हालांकि सरकार नियमों में बदलाव कर सकती है। वन मित्रों को वनों का संरक्षण करना होगा, वन विकास में भागीदारी करनी होगी और स्थानीय लोगों को वन संरक्षण के प्रति जागरूक करना होगा। तो गाइस इसमें एक डिटेल बता दी गई है कि आपको पक्का नहीं किया जाएगा, हाँ कि आपकी जो पॉलिसी है उसमें थोड़ा सा बदलाव कर सकते हैं। तो गाइस ये थी अपडेट। आई होप गाइस आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अगर नहीं पता चल रहा है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं कोशिश करूंगा कि आपके कमेंट्स का रिप्लाई करूं और ये वाली इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा ताकि आप वहां से भी देख सको। तो गाइस सभी ने तैयारी करके जाना है, जिनके डॉक्यूमेंट इनकम्प्लीट है वो कंप्लीट कर लें तीस दिसंबर से पहले पहले, ताकि आप सभी को कन्फर्म है कि टेस्ट तो होगा नहीं, डॉक्यूमेंट के ही नंबर लगेंगे। तो जिनके पास भी जो डॉक्यूमेंट हैं वो रिन्यू करवा लें या बना के रख लें। बस गाइस यही अपडेट थी, बाकी तो इसमें कुछ खास है नहीं। बाकी जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो फॉर्म फिल कर सकते हैं गाइस। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।